तो TEACHERS ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं रोहित कुमार तिवारी फिजिकल एजुकेशन की क्लास में आप लोगों का स्वागत करता हूं। कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो सभी लोग एक बार आ जाएं, फिर हम अपने क्लास की शुरुआत करते हैं। जल्दी जल्दी सभी लोग एक बार आ जाएं, एक बार क्लास को शेयर कर दें, फिर हम अपने क्लास की शुरुआत करते हैं। हम भी क्लास को शेयर कर देते हैं, आप लोग भी क्लास को शेयर कर दें, फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये क्लास आपको डेली कितने बजे मिलती है? आठ बजे मिलती है। कितने बजे? यह क्लास जो है डेली आप लोगों को आठ बजे मिलती है। तो ये जो आठ बजे की क्लास है, आपको किसको ध्यान में रखते हो? UPTGT एलटी ग्रेड, क्योंकि UPTGT का जो एग्जाम डेट है वो जहां तक फिक्स है कि जनवरी तक में हो जाएगा। जनवरी से पहले पहले ही दिसंबर में ही होने के चांसेस हैं, क्योंकि जहां कैलेंडर जारी हुआ तहां एग्जाम हो, क्योंकि परीक्षा नियंत्रक बन गए हैं, इसके अध्यक्ष बन गए हैं आयोग के, तो पेपर भी जल्दी ही होगा। इसके साथ ही साथ बीपीएससी की बात करें तो बीपीएससी में भी अब जो है पेपर आपका इसका भी होगा। तो बीपीएससी टीआरई फोर, हरियाणा टेट और सब जगहों का भी जितना भी पेपर है सब होगा। तो सबको ध्यान में रखते हुए हम तैयारी कर रहे हैं। आज हमारा यह प्रैक्टिस सेट नंबर पांचवा है। तो चलिए हम प्रैक्टिस सेट नंबर चार में कहाँ तक देखे थे, क्वेश्चन नंबर चौदह तक देखे थे। आज उस, इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें तो जो भी आपका <clears throat> एग्जाम होता है उन सब एग्जामों में TEACHERS ACADEMY द्वारा एक निःशुल्क बैच भी है जो कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि हर एग्जाम के लिए होगा। वो टीजीटी हो, पीजीटी हो, एलटी हो, जीआईसी हो, डी ट्रिपल एस बी हो, जीडीसी हो, यूकेएलटी हो, बीपीएससी हो, नेट, जेआरएफ, हाँ, बी एस टेट, हाँ, सबके लिए होता है। तो वो एक क्लब बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ हम बात करें अगर तो स्वतंत्रता बैच है, जिसमें कि आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेंगी, आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगी, आपको नोट्स मिलेंगे, या TGT, PGT, KVS, NVS, D triple S B, इन सबसे है। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो 9628959237 पे संपर्क कर सकते हैं। आप अगर ऑब्जेक्टिव के साथ साथ अपना कॉन्सेप्ट भी क्लियर करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए तो हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन की। तो आज का जो हमारा क्वेश्चन है वह क्वेश्चन क्या है, तो वह क्वेश्चन नंबर है आपका
So here's the magic of Oshia Herbals Aloe Vera Multi-Purpose one-stop
ये रहा पंद्रह नंबर। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन हमारा उस दिन का। चलिए Lata ji good evening, Ashok Pal ji good evening, Parul Tripathi Ram Ram, Kumari Srishti good evening, Mamta Kumari good evening, Vijay Yadav ji good evening, Mamta Verma जय हिंद, Praveen Kumar ji good evening, Sonu Kumar good evening, Uday Kumar प्रणाम, Kumari Jyoti good evening, Rahul Kumar ji जय हिंद, Satyavir Kushwaha ji good evening, Dinesh Chand ji good evening, Vijay Yadav good evening. चलिए रंजन सिंह जी राधे राधे, गुलाब Gulab Chand ji good evening, Mahesh Singh ji good evening, Ramvilas ji जय हिंद। चलिए यश जी गुड इवनिंग। चलिए प्रियंका कुमारी राधे राधे, निधि सिंह जी गुड इवनिंग। चलिए सभी को गुड इवनिंग, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। तो ये आज का हमारा पहला क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट नंबर पांच का, और उस दिन मैंने आपको बताया था कि उतने ही क्वेश्चन हुए थे, तो आज का ये क्वेश्चन है, तो सभी लोग इस क्वेश्चन को आप लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक।
Welcome to Bali. I'm at a serene Boho chic cafe and
और एक बार आप लोग, अगर आप लोगों को लग रहा हो कि क्लास अच्छी है, क्लास सही होती है, तो आप क्या कर दें, आप लोग क्लास को शेयर कर दें, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप शेयर करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा, क्योंकि जब दोनों लोग एफर्ट एक दूसरे के लिए डालेंगे तब फिर मजा आता है क्लास करने में। चलिए, तो अगर हम बात करें आप लोगों से कि आज का जो क्या, एक सेकंड दीजिएगा, एक सेकंड दीजिएगा भाई। चलिए अब बताइए क्या होगा क्वेश्चन। हैंडबॉल के विषय में कौन सा कथन सही है? हैंडबॉल के विषय में कौन सा क्वेश्चन सही है? पुरुषों के लिए भार 425 ग्राम से 475 ग्राम, महिलाओं के लिए भार 350 से 375 ग्राम, पुरुषों के लिए व्यास 19 सेंटीमीटर, इसके अलावा महिलाओं के लिए व्यास 17 सेंटीमीटर। केवल ए बी और डी सही है, केवल बी सी और डी सही है, केवल ए बी और सी सही है, केवल ए और सी सही है। बताइए किसकी बात कर रहा है? यह बात कर रहा है हैंडबॉल की। तो जल्दी से सभी लोग बताएं क्या होगा। तो देखो अगर मैं हैंडबॉल की बात करें तो हैंडबॉल की अगर बात करें तो इसका जो अंतरराष्ट्रीय हैंडबॉल महासंघ है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो याद रखना 1946 ईस्वी में। किस सन में हुई थी? तो अंतरराष्ट्रीय 1946 महासंघ जो बना था। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जो है वह है बेसल में। कहाँ है? बेसल में इसका मुख्यालय है। ठीक, भारत का हैंडबॉल महासंघ कब बना? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। ठीक, इसके अलावा ओलंपिक में इसको कब शामिल किया गया? तो याद रखना ओलंपिक में इसको पहली बार 1936 में शामिल किया गया, फिर इसको बाहर कर दिया गया और दोबारा इसको कब शामिल किया गया? तो दोबारा इसको उन्नीस सौ बहत्तर में शामिल किया गया। किस सन में? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में शामिल किया गया। ठीक, अब अगर मैं बात करूं कि हैंडबॉल का जो डायमेंशन होता है, अगर लंबाई और चौड़ाई की बात करें मैदान की, तो लंबाई और चौड़ाई होता है कितना? 40 इंटू बीस मीटर होता है। ठीक, गोल पोस्ट जो होता है, गोल पोस्ट से गोलकीपर लाइन कितने मीटर की दूरी पे होता है? तो गोलकीपर लाइन की अगर बात करें, गोलकीपर लाइन, गोलकीपर जो लाइन है वह होती है आपकी 6 मीटर की दूरी पर, यह अक्सर पूछ लिया जाता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि गोल से पेनाल्टी लाइन कितने दूर पे होता है, तो गोल से पेनाल्टी, पेनाल्टी लाइन जो होता है वह होता है 7 मीटर की दूरी पे। कितने दूरी पे? 7 मीटर की दूरी पर होता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं गोल पोस्ट की लंबाई और चौड़ाई, यह बहुत पूछता है, तो याद रखना गोल पोस्ट की लंबाई और चौड़ाई, गोल पोस्ट की लंबाई इंटू चौड़ाई की अगर मैं बात करूं तो यह होता है आपका दो, सॉरी, तीन इंटू दो मीटर। कितना? तीन इंटू दो मीटर होता है। बाल का वजन कितना होता है? 425 से लेके 475 ग्राम। किसके लिए? पुरुषों के लिए। और महिलाओं के लिए होता है आपका 325 से लेके 400 ग्राम तक। कितना होता है? 325 से लेके 400 ग्राम तक आपका क्या होता है? महिलाओं के लिए बाल का वजन होता है। यह 350 से 375 तक नहीं होगा, यह गलत है, क्योंकि इसका होता है 325 से लेके 400 ग्राम तक। अगर इसके व्यास की बात करें तो इसका जो व्यास होता है वह पुरुषों के लिए होता है 58 से 60। कितना होता है? यह होता है 58 से 60 सेंटीमीटर पुरुषों के लिए होता है। तो यह भी गलत है आपका, यह भी गलत है। महिलाओं के लिए व्यास की अगर मैं बात करूं तो महिलाओं के लिए व्यास जो होता है वह होता है 54 से 56। कितना होता है? 54 से 56 होता है। तो क्या होगा? तो आप क्या बताओगे? हम्म, तो क्या बताओगे? तो क्या होगा? पुरुषों के लिए व्यास 19 सेंटीमीटर नहीं होगा मेरे भाई। हाँ, क्या होगा? 19 सेंटीमीटर नहीं होगा। तो इसका क्या होगा? आंसर नंबर ए होगा, केवल और केवल ए होगा। ए ही केवल मात्र और मात्र सही है। लेकिन आप लोग सी कह रहे हैं, सी पुरुषों के लिए व्यास 19 सेंटीमीटर कैसे होगा मेरे भाई? थोड़ा बता दो तो 19 सेंटीमीटर कैसे होता है? हाँ, डायमीटर ऑफ मैन 19 मीटर कैसे होगा? हम्म, तो याद रखना, ठीक है ना। तो इसमें ऑप्शन में नहीं है अगर आप देखोगे, ठीक है ना, ऑप्शन में नहीं है ये, तो याद रखना क्या होगा, क्योंकि अगर 19 सेंटीमीटर आप जो कह रहे हैं पुरुषों के लिए, पुरुषों के लिए 19 सेंटीमीटर थोड़ी ना होता है। पुरुषों के लिए जो बाल होता है वो बाल का, अ, पुरुषों के लिए जो बाल होता है उस बाल का जो व्यास होता है वह अट्ठावन से 60 सेंटीमीटर होता है, और चौवन से छप्पन सेंटीमीटर किसके लिए होता है, महिलाओं के लिए होता है, याद रखना, ठीक। हाँ तो विकल्प में मिस्टेक हो गया ना, विकल्प में मिस्टेक हो गया, ये आया हुआ क्वेश्चन था, ठीक है ना। उसमें आंसर जो आयोग ने माना था ए और सी मान रखा था, ठीक है ना। तो ए और सी उसने क्या किया था, मान रखा था, ठीक। चलो आगे बात करें, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। मेरा अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना। अरे कुछ क्वेश्चन गलत भी हो सकते हैं, ऑप्शन दिया हुआ है तो ऑप्शन एलिमिनेट भी तो कर सकते हैं, ऑप्शन लोग काट दिया, हो गया खत्म खेला। चलो, पुरुष और महिलाओं के लिए कबड्डी मैदान का विस्तार है तेरह इंटू नौ मीटर और दस इंटू आठ मीटर, तेरह इंटू दस मीटर और ग्यारह इंटू आठ मीटर, बारह इंटू दस मीटर और दस इंटू नौ मीटर, बारह इंटू नौ मीटर इंटू ग्यारह इंटू ग्यारह इंटू नौ मीटर। बताओ बताओ क्या होगा। पुरुष और महिलाओं के लिए कबड्डी मैदान का विस्तार है तेरह इंटू नौ मीटर और दस इंटू आठ मीटर, तेरह इंटू दस मीटर और ग्यारह इंटू आठ मीटर, बारह इंटू दस मीटर और दस इंटू नौ मीटर, बारह इंटू नौ मीटर एवं ग्यारह इंटू नौ मीटर। देखो अगर कब, कबड्डी की बात करें, जो कबड्डी होता है वह अलग अलग होता है, पुरुषों के लिए अलग होता है और महिलाओं के लिए अलग होता है मैदान के लंबाई और चौड़ाई, ठीक है ना। तो अगर मैं इसमें बात करूं तो जो आपका पुरुषों के लिए अलग अलग होता है लंबाई और चौड़ाई। तो अगर मैं इसमें बात करूं कि जो कबड्डी है वह पुरुषों के लिए कितना होता है और महिलाओं के लिए, तो तेरह इंटू दस, तेरह इंटू दस कहाँ है, तेरह इंटू दस और ग्यारह इंटू आठ क्या है, ग्यारह इंटू आठ होता है। किसके लिए? आपका पुरुषों के लिए होता है तेरह इंटू दस मीटर और महिलाओं के लिए क्या होता है, ग्यारह इंटू आठ मीटर होता है, याद रखना। मिड लाइन से बक लाइन की दूरी, क्योंकि यह इस प्रकार से यह ग्राउंड होता है, इस प्रकार से यह ग्राउंड होता है, यह होता है सेंटर लाइन, ठीक है ना, यह होता है सेंटर लाइन, ये होती है आपकी लॉबी, यह होती है लॉबी। ये लॉबी की कितना होता है, लॉबी की चौड़ाई, तो यह एक मीटर चौड़ी होती है, ठीक। अब यहां से जो यहां की दूरी होती है वह कितना होती है, तो मिड लाइन से बक लाइन होती है तीन दशमलव सात पांच, तीन दशमलव सात पांच मीटर की दूरी पे। और बक लाइन से बोनस लाइन कितनी दूरी पे होता है, तो यह होता है एक मीटर की दूरी पर। कितनी दूरी पर? एक मीटर की दूरी पर यह होता है। मतलब कि मिड लाइन से यह कितनी दूरी पर होता है, तो बक लाइन से एक मीटर और मिड लाइन से यह होता है चार दशमलव सात पांच मीटर। इसके अलावा बोनस लाइन से अंतिम लाइन कितना होता है, तो यहां से लेके यहां तक की जो दूरी होगी वह होता है एक दशमलव सात पांच मीटर होता है। कितना होता है? एक दशमलव सात पांच मीटर होता है। सीटिंग ब्लॉक होता है, यहाँ पे सीटिंग ब्लॉक बना होता है, मतलब जो आउट होता है वह यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बैठता है। तो सीटिंग ब्लॉक जो होता है उसकी लंबाई और चौड़ाई होती है आठ इंटू एक मीटर की। कितनी होती है? आठ इंटू एक मीटर की। मैच की अवधि कितनी होती है, तो मैच की जो अवधि होती है, टाइम होता है, वह इसमें होता है आपका बीस इंटू कितना होता है, सॉरी बीस पांच बीस का। कितना होता है? बीस पांच बीस का होता है। किसके लिए? पुरुषों के लिए। महिलाओं की बात करें तो पंद्रह पांच पंद्रह का होता है, याद रखना, ठीक है ना। इसमें टाइम आउट कुल कितने होते हैं? कुल आठ टाइम आउट होते हैं। कितने टाइम आउट? आठ टाइम आउट होते हैं, चार चार टाइम आउट मिलता है, ठीक है ना। समय की अवधि अगर बाहर हो जाए तो क्या होता है, तो तीस सेकंड। कितना? तीस सेकंड का एक मिलता है वो, ठीक। अगर प्लेयर की बात करें कि जो प्लेयर होते हैं वह कितने खेलते हैं, तो याद रखना सात प्लेयर इसमें खेलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया चीजें? चलो अब इसमें रे, आपका होता है रेडर क्या होता है, चेजर क्या होता है, इसमें कुछ ऐसे वर्ड होते हैं, एंटी रेडर क्या होता है, हाँ, उसके अलावा इसमें होता है सुपर टैकल क्या होता है। ये सब चीजें समझने की बात है। ये जब कबड्डी वाला टॉपिक आप देखोगे तो कबड्डी वाले टॉपिक में मैंने सब बता दिया है, सुपर टैकल क्या होता है, डू एंड डाई रेड क्या होती है, ये सारी चीजें मैंने बताया रखा है आपको। हाँ, बोनस पॉइंट कब मिलता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वॉलीबॉल कोर्ट की पूरी कोर्ट डायगोनल विकर्ण दूरी कितनी होती है? बाईस दशमलव दो एक पांच, बाईस दशमलव पांच सात पांच, बीस दशमलव एक दो पांच, बीस दशमलव दो एक पांच। बताओ क्या होगा? तो देखो डायगोनल निकालने के लिए देखो इस तरीके से ग्राउंड होता है वॉलीबॉल का, अठारह ये होता है, नौ ये होता है। तो अगर ये नौ है ये अठारह है तो यहां से विकर्ण डालोगे तो यही पूछता है डायगोनल दूरी कितना है, तो नौ नवा इक्यासी और अट्ठारह अठारह में कितना होता है, गुणा कर लो अट्ठारह अठारह में, जल्दी बताओ अठारह अठारह में कितना होता है? हम्म आठ अठाई चौसठ और आठ इक्का आठ, छह चौदह, हाँ तीन सौ चौबीस कितना होता है? तीन सौ चौबीस। अब अगर मैं बात करूं तो इक्यासी और तीन सौ चौबीस कितना होगा? तो इक्यासी तीन सौ चौबीस चार सौ पांच, और चार सौ पांच का जब तुम निकालोगे अंडर रूट, कितना निकालोगे अंडर रूट, क्योंकि ये क्या होता है ये रूट, क्योंकि ऐसे होता ना एसी स्क्वायर मान लो, तो ये है, तो अब इसका जब ये हटेगा तो एसी बराबर हो जाएगा, मान लो ये ए हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, ऐसे मान लो कुछ भी, या बी मान लो, कुछ भी मान लो, ये बी, हाँ तो अब यही दूरी निकालनी है, तो इसका क्या हो जाएगा, इसको जब तुम करोगे तो क्या हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा चार सौ पांच। अब चार सौ पांच का जब तुम क्या करोगे, वर्गमूल निकालोगे तो वह कितना हो जाएगा, तो होगा बीस दशमलव एक दो चार छह होता है, तो उसको हम मान लेते हैं बीस दशमलव एक दो पांच। क्या मान लेते हैं, बीस दशमलव एक दो पांच हम मान लेते हैं। कितना मान लेते हैं, बीस दशमलव एक दो पांच मान लेते हैं। समझ में आया कि नहीं ये क्वेश्चन? ये क्वेश्चन आपको समझ में आया कि नहीं, जल्दी से बताओ, ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं, कैसे होता है विकर्ण का किसी, क्योंकि देखो कभी भी जब भी होता है, जब भी आयताकार होगा या वर्गाकार होगा तो उसमें अगर कोई भी मिड पॉइंट निकालना होगा तो सबसे पहले आपको क्या करना, विकर्ण ही निकालना पड़ेगा। बिना विकर्ण के कल्याण नहीं है, क्योंकि ये जो लाइनें हैं ना, ये अगर सीधी खींचनी है तो उसके लिए ट्रिपलेट लगाना जरूरी है, उसके लिए आपको क्या डायगोनल निकालना जरूरी है। जब तक डायगोनल नहीं निकालोगे तब तक लाइन सीधी नहीं होगी।
क्योंकि जब डायगोनल निकाल लोगे तो यहाँ से एक चाप मारोगे यहाँ पे, फिर यहाँ से एक चाप मारोगे यहाँ पे, फिर इसी को मिला दिया जाता है इस तरीके से, तब वहाँ पे निकलता, तब जाके, हाँ, तब जाके यह समझ में आता है, ठीक है ना। नहीं समझ में आया तो देखो ऐसे देखो, आप लोग ट्रिग्नोमेट्री समझ आए कि नहीं? ट्रिग्नोमेट्री क्या होता है जानते हो? ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री पढ़े हो? थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री पढ़े हो? लाल बटा कका वाला रूल पढ़े हो, जो कहते हैं लाल बटा कका, तो लाल बटा कका से ही चलता है। देखो ये होता है जब कभी भी इस प्रकार का होता है, यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बनता है, तो ये एक होता है आधार, ये होता है लंब और ये होता है विकर्ण, और यही दूरी निकालने को यह बोल रहा है। तो होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर बराबर, इसको बोलते हैं हम कर्ण, क्या बोलते हैं? कर्ण बराबर कर्ण का स्क्वायर। अब अगर पूछेगा आधार का स्क्वायर, मान लो ये दूरी निकालना पूछता, तो आधार का स्क्वायर बराबर होता है कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर। अगर आपसे लंब का स्क्वायर पूछ लेता कि लंब कितना होगा, तो लंब निकालने को पूछेगा तो क्या बताओगे? कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर। तो इसमें देखो दो चीजें दी गई हैं, क्या क्या दिया गया आपको? कर्ण निकालना है तो हमारा कौन सा फार्मूला लगेगा? ये वाला फार्मूला लगेगा, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो आधार यह कितना होता है? यह होता है अठारह, और लंब कितना होता है? नौ। तो अठारह का क्या करेंगे हम, तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पे अठारह का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर हो जाएगा ना। अब जब ये अठारह का स्क्वायर करोगे तो अठारह का स्क्वायर कितना अभी मैंने बताया आपको, हाँ, अरे आठ नौ में पढ़ोगे तब भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से अभी मैंने आपको बताया अट्ठारह का स्क्वायर कर लेना, नौ का स्क्वायर कर लेना। जब अट्ठारह और नौ का स्क्वायर का जितना आएगा उसको जोड़ोगे चार सौ पांच इतना। उसके बाद में यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर कहा था ना, तो अब देखो अगर स्क्वायर हटाओगे तो जो चीज आप प्लस में करते हो वह उसके आगे क्या लग जाता है, अंडर रूट लग जाता है। अंडर रूट निकालने के लिए अंडर रूट क्या होता है वो, अब इतना चीजें हर एक चीज बेसिक ये चीजें हैं, इसको आपको बचपन में ही आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना। यह इस तरीके से निकलता है। चलो अगले क्वेश्चन की चलते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह क्या कर रहा है, वॉलीबॉल की बॉल का भार और परिधि कितना होता है? दो सौ पचास से दो सौ सत्तर ग्राम और चौसठ से, से छियासठ सेंटीमीटर, दो सौ साठ से दो सौ अस्सी ग्राम और पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर, दो सौ सत्तर से दो सौ नब्बे ग्राम और सड़सठ से उनहत्तर सेंटीमीटर, दो सौ अस्सी से तीन सौ दस ग्राम और उनहत्तर से इकहत्तर सेंटीमीटर, कितना होगा? देखो क्लास को यार ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, जितना ज्यादा लोग। और ये आप लोगों से एक चीज कहेंगे, जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि चैनल आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। हम्म बिल्कुल योगेंद्र जी, ये पाइथागोरस प्रमेय है, क्लास एट में पढ़ाया गया था। करिश्मा जी पाइथागोरस थ्योरी, बिल्कुल। इसको आप ट्रिपलेट से भी निकाल सकते हो। किससे? ट्रिपलेट से भी निकाल सकते हो। हाँ, ट्रिपलेट अगर आपको याद रहेंगे तो आप इसको निकाल सकते हो, ठीक है ना। चलो अब वॉलीबॉल की अगर मैं बात करूं तो जो वॉलीबॉल है इसका आविष्कार किस सन में हुआ था? तो अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ था। किसने किया था? तो विलियम जी मॉर्गन ने। किसने? विलियम जी मॉर्गन ने किया था, ठीक है ना। और अगर मैं बात करूं कि वॉलीबॉल को पहले किस नाम से जानते हैं, या अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखना मेंटोनेंट के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? मेंटोनेंट के नाम से जाना था। इसके अलावा अगर पूछेगा किसका नाम वॉलीबॉल किसने रखा, तो doctor Alfred Alfred T Hall ने। किसने? डॉक्टर अल्फ्रेड टी हॉल ने इस खेल का नाम क्या रखा था? वॉलीबॉल रख दिया था, ठीक है ना। अगर आपसे यह पूछे कि फेडरेशन इंटरनेशनल डी वॉलीबॉल का गठन कब हुआ, तो F I V B, F I V B कब हुआ? तो जब हमारा देश आजाद हुआ तो हमने क्या खेला? वॉलीबॉल खेला। हमारा देश कब आजाद हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ। तो इससे याद रख लेना, ठीक है ना। इसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है, ठीक। अगर आपसे पूछ ले एशियाई वॉलीबॉल परिसंघ कब बना, तो जब हमारे देश में संविधान लागू हुआ उसके दूसरे साल बाद हमने क्या किया, एशिया के साथ मैच खेला वॉलीबॉल का। तो 1950 में संविधान लागू हुआ, उन्नीस सौ बावन में खेला मैंने क्या, एबीसी, याद रखना एबीसी। उसके बाद में अगर वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात आई तो इससे एक साल पहले जब देश में संविधान लागू हुआ उस खुशी में हमने क्या किया, उसके एक साल बाद वॉलीबॉल खेला, वीएफआई, ठीक। तो मतलब आपके देश के आजादी से लेके आपके संविधान लागू तक होने तक ही इसमें जितनी चीजें हैं वह चीजें हैं। तो वीएफआई कब? उन्नीस सौ इक्यावन में, समझ में आ रहा है ना। अगर मैं बात करूं ओलंपिक में कब शामिल हुआ, तो ओलंपिक में यह उन्नीस सौ चौसठ में शामिल हुआ। किस सन में? उन्नीस सौ चौसठ में शामिल हुआ, ठीक। पहला विश्व कप खेला कब गया पुरुषों का? उन्नीस सौ उनचास में पैराग्वे में, ठीक। पहला विश्व कप महिलाओं का कब हुआ? उन्नीस सौ बावन में मास्को में। ये सारी चीजें आप याद कर सकते हो। उसके बाद में अगर लंबाई चौड़ाई आप जानते ही हो, इसके विषय में भी सारी चीजें बता दी हैं। हाँ, अगर मैं इसमें बात करूं आपका क्या पूछा है, तो इसमें आपका पूछा है कि बॉल जो होती है, क्या होता है, जो बॉल होता है उसका वजन कितना होता है, यही ना पूछा है।
क्या पूछा है? वॉलीबॉल में बॉल का भार और परिधि कितना होता है? तो वॉलीबॉल में जो बॉल होता है वह उसका वजन होता है 260 से 280 ग्राम। कितना होता है? 260 से 280 ग्राम होता है। और इसकी परिधि कितनी होती है? पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर होता है। इसमें वायु दाब अगर पूछ लेगा कि वायु का दाब कितना होता है, यह भी पूछ सकता है। तो याद रखना अगर उसको टिपिकल्ट बनाना होगा तो पॉइंट चालीस से लेके point four five kilogram पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, यह याद रखना आप लोग, ठीक है ना। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या हो तो बता देना। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। कौन सा खेल और उसका समय का सुमेल सही नहीं है? हैंडबॉल 30 मिनट मतलब 30 10 30, फुटबॉल 45 15 45, कबड्डी 25 10 25, बास्केटबॉल 10 2 10, 15 2 10। बताओ। देखो अब अगर हैंडबॉल की बात करें तो हैंडबॉल जो है यह कितना होता है? तो हैंडबॉल की अगर मैं बात करूं, यहां पे एक चीज और लिखना, 10 2 10 15, यहां पे एक 10 और आएगा, ठीक है ना, ये चार होते हैं, चार क्वार्टर में होता है, ठीक है ना। तो क्या होगा इसके ऑप्शन में? 10 2 10 15 10 2 10। अब ये सही है ऑप्शन। तो हैंडबॉल 30 मिनट का गेम होगा, फिर 10 मिनट का रेस्ट होगा, फिर 30 मिनट का गेम होगा। अभी मैंने बताया फुटबॉल 45-45 के दो हाफ होते हैं, 15 मिनट का क्या होता है आपका इंटरवल होता है, तो यह भी सही है। कबड्डी 25-25 का नहीं होता मेरे भाई, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि कबड्डी कितने कितने मिनट का होता है, 20 5 20 का होता है। और बास्केटबॉल चार क्वार्टर में होता है 10-10 के, 10 मिनट का गेम होगा, 2 मिनट का ब्रेक होगा, फिर 10 मिनट का गेम होगा, फिर 15 मिनट का इंटरवल होगा, फिर 10 मिनट का गेम होगा, फिर 2 मिनट का ब्रेक होगा, फिर 10 मिनट का क्या होगा, गेम होगा। तो बास्केटबॉल भी क्या है, सही है। तो इसमें क्या नहीं सही है, यह कबड्डी। और यही पूछा है क्या इनमें से कौन सा ऐसा है जो सुमेलित सही नहीं है, क्या जो सही नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आंसर नंबर 3। क्या हो जाएगा, आंसर नंबर 3 हो जाएगा, याद रखना। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है तैराकी में इनमें से कौन सा स्ट्रोक सही नहीं है? फ्रंट क्राउल, बेस्ट, तितली बटरफ्लाई, मेडले। बताओ क्या होगा।
बिल्कुल Satish ji, kabaddi male maximum पचासी किलोग्राम, फीमेल पचहत्तर किलोग्राम, बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड। अब देखो इससे आप ये अनुमान लगा सकते हो कि जितने भी गेम है उनके मेजरमेंट को आपको पढ़ना है, जितने भी आपके क्या हैं, जितने भी आपके गेम हैं उनसे रिलेटेड शब्दों को पढ़ना है, जो गेम है उनसे रिलेटेड नियम को पढ़ना है, जो गेम है उनसे रिलेटेड जो भी क्या है आपकी टाइमिंग है, जितने मिनट का होता है, जितने पॉइंट का होता है, वह सारी चीजें आपको याद रखनी होंगी। UPTGT गेम से ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखना। बाकी अगर बीपीएससी की बात करें तो वहां पे तो नॉर्मल क्वेश्चन वैसे आते हैं, गेम से ज्यादा नहीं आते हैं। अब अगर मैं बात करूं आप लोगों को तो जो स्ट्रोक होता है, तो देखो एक होता है फ्रंट क्रॉल, फ्रंट क्रॉल, इसमें क्या होता है, जो सीधे सीधे तैरते हैं, ठीक है ना। बटरफ्लाई क्या होता है, बटरफ्लाई तुम देखे होगे ऐसे चश्मा वश्मा पहन के ऐसे पानी ऐसे आगे की तरफ निकालता हुआ चला जाता है, ठीक, उसको कहते हैं हम बटरफ्लाई, ठीक है ना। उसके बाद में अगर मैं बात करूं बैक स्ट्रोक क्या होता है, पीछे की बगल जो तैरता है उसको बोलते हैं बैक स्ट्रोक, तो यह भी है, यह भी है, यह भी है। उसके बाद में क्या होता है, बैक स्ट्रोक के बाद में ब्रेस्ट स्ट्रोक होता है। क्या होता है, ब्रेस्ट स्ट्रोक होता है। तो यह ब्रेस्ट स्ट्रोक होता है, लेकिन मेडले किसी भी प्रकार का कोई भी क्या नहीं होता, स्ट्रोक किसमें नहीं होता, तैराकी में नहीं होता है। अब तैराकी जो होता है इसको हम क्या कहते हैं, जो तैराकी का आयोजन कराता है उसके संघ का क्या नाम है, यह अक्सर पूछा जाता है कि तैराकी में जो संघ होता है उसका क्या नाम होता है, तो आप क्या बताएंगे कि कौन इसका वो करता है, तो याद रखना फीने। कौन करता है, तो क्या बताओगे, तो याद रखना फीने जो होता है वह इसका आयोजन कराता है, ठीक है ना, याद रखना। चलो आगे अगर मैं बात करूं कि इसमें जो पुल होता है, स्विमिंग पूल होता है, वह कितने कितने का होता है, तो याद रखना स्विमिंग पूल की जो लंबाई चौड़ाई होती है वह होती है पचास इंटू पच्चीस मीटर की होती है, याद रखना। इसमें लेन की संख्या कितनी होती है, तो पहले इसमें एट लेन हुआ करती थी, मतलब सॉरी पहले दस लेन हुआ करती थी, लेकिन प्रेजेंट में आठ ही लेन होती हैं, ठीक है ना। अगर दस या आठ में से कोई भी ऑप्शन रहेगा तो आप टिक कर देंगे। इसमें लेन की चौड़ाई कितनी होती है, तो लेन की जो चौड़ाई होगी वह होगा दो दशमलव पांच मीटर, ठीक।
पानी का तापमान, पानी का <clears throat> तापमान की अगर बात करें तो देखो अभी नहीं है कि तुम्हारे गांव की नदी है, नहर है, तालाब है कि तुम जा जा जाए दो तालाबे में कूद गए, कोई टेम्परेचर नहीं है, तैर रहे हो ना भैया। यहाँ पे टेम्परेचर भी देखा जाता है कि इससे ज्यादा इससे कम नहीं होना चाहिए। कितना? 25 से लेके 28 सेंटीग्रेड, कहीं कहीं 29 सेंटीग्रेड भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तैराकी में स्ट्रोक कौन कौन सा होता है? फ्री स्ट्रोक होता है, बैक स्ट्रोक होता है, ब्रेस्ट स्ट्रोक होता है, बटरफ्लाई होता है, फ्रंट क्रूअल होता है, ठीक है ना। ये सब याद रखना, समझ में आ गया? चलो, स्वस्थ जीवन का वह लक्षण है जो मनुष्य को दीर्घ जीवन और सर्वाधिक सेवा के योग्य बनाता है। यह किसका कथन है? जेबी नैश का, जे एफ विलियम का, डब्ल्यू एच ओ का, मैक्सवेल होवेल का? बताओ किसका है? सुनील कुमार, सोनू साहू, सतीश यदुवंशी, सत्यवीर कुशवाहा, राकेश यदुवंशी, चंद्रमणि कुमारी, आनंद प्रजापति, योगेंद्र, राकेश, रितु कुमारी, ज्योति, सत्यवीर सिंह, करिश्मा, सुनील यादव। अरे हाँ सुनील जी, अरे वही चीज है कि पहले दस मतलब पहले आठ हुआ करती थी, अब दस हो गई है बढ़ा के, मतलब हम्म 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 हम्म। यहाँ पे क्या लिखा है बताया ना, आठ और दस बताया है, तो आठ दस होगा तो मतलब वही है कि पहले आठ और बाद में दस। चलो, <clears throat> वाटर पोलो को तो शामिल किया गया था ना ओलंपिक में। अगर आप वाटर पोलो की बात करोगे तो वाटर पोलो 1900 पुरुषों को शामिल किया गया था, 2000 में महिलाओं को शामिल किया गया था। स्विमिंग को शुरू से जब से ओलंपिक हो रहा है तभी से उसमें शामिल किया गया है। पानी की गहराई 1.80 मीटर होती है। हाँ, <clears throat> वाटर पोलो में कितने प्लेयर होते हैं यह पूछता है तो सात खिलाड़ी होते हैं। इसमें जो बाल होता है, बाल का वजन कितना होता है? 400 लेके 450 ग्राम तक होता है। इसमें मैच की जो टाइमिंग होती है वह कितने होता है? पांच पांच मिनट के चार क्वार्टर होते हैं। वो वाटर पोलो की बात हो जाएगी, ठीक है ना। भैया बीपीएड वाले सीटेट नहीं भर सकते, रितु जी बीपीएड वाले सीटेट नहीं भर सकते। स्वास्थ्य जीवन का वह लक्षण है जो मनुष्य को दीर्घ जीवन और सर्वाधिक सेवा के योग्य बनाता है, यह किसका कथन है? बताइए जल्दी से।
Who has defined health as health is the quality of life that enable the individual to live most and serve best. क्या होगा? तो याद रखना, जो भी चीजें हैं, अगर लंबा जीना है, लंबा जीना है तो जीना है तो क्या है भाई? जे एफ विलियम्स। क्या? जे एफ विलियम। अब डब्ल्यू एच ओ ने क्या कहा है स्वास्थ्य के लिए? डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि स्वास्थ्य वह है, स्वास्थ्य केवल रोगों से बचाव ही नहीं है, बल्कि हर व्यक्ति की आर्थिक, शारीरिक, मानसिक एवं संवेगात्मक स्थिति हर पूर्ण रूपेण क्या होना चाहिए, वह स्वस्थ होना चाहिए। केवल रोगों से ही सुरक्षा स्वास्थ्य नहीं है, ठीक है ना, याद रखना। ठीक, चलो ये कहा था किसने? डब्ल्यू एच ओ ने कहा था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम। निम्नलिखित में कौन सा स्वास्थ्य का पक्ष नहीं है? अध्यात्म, शारीरिक अनुरूपता, फिटनेस, मानसिकता। कौन सा अध्यात्म का पक्ष नहीं है? Which of the following is not a spiritual of health? Sorry, aspect of health. Spiritual, physical, fitness, mental. तो देखो कौन सा स्वास्थ्य का पक्ष नहीं है, तो क्या बताओगे? अगर मैं आपको बात करूं तो देखो, अगर मैं फिटनेस की बात करूं तो फिटनेस स्वास्थ्य की बात करता है, और यह जो फिटनेस होता है यह शारीरिक भी होता है, मानसिक भी होता है और आध्यात्मिक भी होता है। ये क्या होते हैं? यह इसके कंपोनेंट होते हैं, आध्यात्मिक, शारीरिक, मानसिक। लेकिन अगर फिटनेस की बात करें तो यह फिटनेस क्या होता है? यह इसके कंपोनेंट नहीं होते हैं। फिटनेस क्या है? फिटनेस वह है जो हम बिना थके किसी भी कार्य को या दैनिक दिनचर्या को क्या करते हैं, अच्छी तरीके से करते हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं? उसे ही हम फिटनेस बोलते हैं। यह किसी भी प्रकार का एस्पेक्ट नहीं है, हेल्थ का एस्पेक्ट नहीं है, हेल्थ का एस्पेक्ट है आध्यात्मिक होता है, शारीरिक होता है, मानसिक होता है। तो याद रखना क्या होगा, अनुरूपता या फिटनेस होगा। स्पिरिचुअलिटी फिजिकली और मेंटली होता है, लेकिन फिटनेस की अगर बात करें तो फिटनेस खुद में, स्वयं में एक अलग शब्द रखता है। फिटनेस वह होता है जो हमारे दैनिक कार्यों को बिना थके हम करते हैं और उसके बाद भी ऊर्जा को संरक्षित करते हैं। ठीक है ना। चल अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है अनुभवों का योग है जो हमारी आदतों, मनोवृत्तियों और ज्ञान जो व्यक्ति, समुदाय और सामाजिक स्वास्थ्य के विषय में प्रभावित करती हैं। शारीरिक शिक्षा, स्वास्थ्य शिक्षा, शारीरिक संस्कृति, शारीरिक कुशल क्षेम। बताओ क्या होगा। कहने का मतलब है is the sum of experience which favourable influence habits, attitudes and knowledge relating to individual, community and the social health. क्या होगा? फिजिकल एजुकेशन होगा, हेल्थ एजुकेशन होगा, फिजिकल कल्चर होगा, फिजिकल वेलनेस होगा। क्या होगा? और यह किसी एक व्यक्ति ने कहा था। बताओ क्या होगा? तो अगर मैं इसकी बात करूं कि अनुभवों का योग है जो हमारी आदतों, मनोवृत्तियों और ज्ञान इन सब की बात करता है, यह बात कहा था थॉमस वुड ने। किसने कहा था? यह कहा था थॉमस वुड ने। और यह थॉमस वुड ने किसके लिए कहा था? तो इन्होंने कहा था हेल्थ एजुकेशन के लिए, कि स्वास्थ्य शिक्षा अनुभवों का योग है जो हमारी आदतों, मनोवृत्तियों और ज्ञान जो व्यक्ति, समुदाय और सामाजिक स्वास्थ्य के विषय में प्रभावित करती हैं। तो याद रखना ये उनकी परिभाषा है। ठीक, ठीक है ना, ठीक है। क्या होता है? अनुभव का योग है जो हमारी आदतों, मनोवृत्तियों और ज्ञान जो व्यक्ति, समुदाय और सामाजिक स्वास्थ्य के विषय में प्रभावित करती है। तो यह बात कही थी थॉमस वुड ने मेरे भाई।
किसने कही थी? थॉमस वुड ने। किसके लिए कही थी? स्वास्थ्य शिक्षा के लिए कही थी। हेल्थ एजुकेशन की उन्होंने क्या दिया था? परिभाषा दिया था। चलो 24 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। हाइजीन शब्द यूनानी शब्द हाइजीनियस से व्युत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ है स्वास्थ्य, स्वस्थ, स्वास्थ्यपूर्ण, स्वास्थ्य। मतलब the word hygiene has been the derived from the Greek word hygienius, which means healthy, health, healthful एवं हेल्थनेस। क्या होगा बताओ? अनिल गौतम जी फोटो आ जाएगा भैया, फोटो में क्या रखा है समझनी है ना समझ में आए वो बताइए, मैं तो वही रहूंगा। थोड़ा स्मार्ट इस समय नहीं हूं ना, इस वजह से फोटो नहीं दिखा रहा हूं। स्मार्ट हो रहा हूं, तेल काजल लगा रहा हूं। जिस दिन तेल काजल लगा के एकदम फिट हो जाऊंगा, तैयार हो जाऊंगा, एकदम स्मार्ट दिखने लगूंगा, हाँ आप लोगों को दिखाने लायक हो जाऊंगा तब आऊंगा, क्योंकि आप लोग बार बार मेरी शादी भी कराना चाहते हैं, तो तभी तो आएंगे, तभी ना आप लोग देखोगे। चलो माइंड मत करना, जल्दी आप लोगों के बीच में आएंगे, ठीक है ना, बहुत जल्द आएंगे। तो क्या होगा? <clears throat> हाइजीन जो शब्द होता है वह हाइजीनियस से उत्पन्न होता है, जिसका हो, अर्थ होता है हेल्थफुल। क्या होता है? हेल्थफुल, हेल्थफुल, ठीक, समझ में आया, स्वास्थ्य पूर्ण, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं, ठीक है ना। 25 नंबर, किस बैक्टीरिया से मनुष्यों में यक्षमा है ना, तो ये जो यक्षमा है, यक्षमा का मतलब होता है आपका क्या, अगर यक्षमा की बात करें तो यक्षमा के बजाय यह होगा ट्यूबरकुलोसिस। ट्यूबरकुलोसिस मतलब उसको हम क्या कहते हैं हिंदी में, ट्यूबरकुलोसिस को, ट्यूबरकुलोसिस को हम कहते हैं क्षय रोग। कि किस बैक्टीरिया से मनुष्यों में क्षय रोग होता है, क्या? क्षय रोग, याद रखना। इसको क्या बोलेंगे यक्षमा को? क्षय रोग, क्षय रोग होता है। Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium bovis, tuberculosis bovis, Flavobacterium tuberculosis. बताओ, पढ़ तो दे रहे हैं करिश्मा सारस्वत जी, इसीलिए तो क्वेश्चन बता दे रहे हैं कि tuberculosis is human caused by which of the following bacteria? Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium bovis, tuberculosis bovis, उसके बाद में है आपका फ्लोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस।
तो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होता है। यह क्या होता है? यह संक्रामक रोग होता है जिसको हम क्या कहते हैं? टीबी। क्या कहते हैं? टीबी। टीबी मतलब वो वाली टीबी नहीं जो घर में टीवी लगी होती है, पिक्चर उच्चर देख ले पता चला किसी को टीबी हो जाए और तुम क्या कहो चलो भैया इसमें क्या करो तार वार लगाओ, अब तो टीबी घर में आ गई, इसको क्या करेंगे अब हम लोग देखेंगे, तो वो वाली टीबी नहीं है, उसके अंदर तार वार ना लगाना नहीं विस्फोट कर जाएगा, ठीक है ना मेरे भाई। तो वो याद रखना, टीबी मतलब टीबी, वो टीबी होती है, वो टीबी होती है, ये टीबी होती है, वो टीबी होती है, ठीक, टेलीविजन, और ये ट्यूबरकुलोसिस होती है, ठीक है ना, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होती है। कि हाँ पता चला किसी को टीबी है, तुम कहो तो चलो घर में आ गई टीबी, आ गई टीबी, आ गई, खुश हो गया। अरे भैया घर में टीबी आ जाएगा पूरे घर को फैल जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये क्या होता है, संक्रामक रोग होता है, एक से दूसरे व्यक्ति में जाता है, इसमें लंग्स आपका इफेक्ट होता है। इसके अलावा यह केवल लंग्स में ही नहीं, यह बहुत सब जगहों पे होता है। यह बोन टीबी भी होती है, बोन मेरो टीबी भी होती है, बहुत सारी टीबियां होती हैं आपकी। हाँ, आपके दिमाग में भी टीबी हो जाती है। हाँ, एक नाम सुने होंगे अल्सर, अल्सर का नाम सुना है ना, तो यही टीबी जब अंदर की तरफ होता है और जब घाव कर देता है तो उसी को हम क्या कहते हैं, अल्सर बोलते हैं, ठीक है ना। चलो आगे बात करते हैं। वाता, अरे भाई खतरनाक लिख दिया है, वातावरण लिख दिया है भाई, संस्कृत लग रहा है मेरा टाइपिस्ट आजकल पढ़ रहा है भाई संस्कृत। हाँ चलो, वातावरण स्वच्छता का मूल सिद्धांत है। प्रकृति का आदर करें, प्रकृति में रहने वाले सभी मनुष्यों का आदर करें, प्रकृति और उसमें सभी रहने वाले जीव प्रजातियों का आदर करें, प्रकृति में रहने वाली प्रजातियों का आदर करें। बताइए। चलो जल्दी बताओ भाई क्या होगा।
द कोर प्रिंसिपल पूछ रहा है कि दो core principle of the environmental wellness is respect for nature, respect all human being living in nature, respect for nature and all the species living in it, respect all species living in the nature. वातावरण का स्वच्छता का मूल सिद्धांत क्या है? क्या है स्वच्छता, स्वच्छ सर्वेक्षण? तो क्या बताओगे? प्रकृति और उसमें सभी रहने वाले जीव प्रजातियों का आदर करें, यही होता है स्वच्छता का मूल सिद्धांत। अब ये नहीं कि पता चला तुम हो इंसान और कोई मिल गया जानवर, अब उसे तुम पीट पीट के मार डालो, बहा डालो उसको, तो ऐसा नहीं करना है। यहाँ पे तुम हो तो प्रकृति का सम्मान करो, नेचर में जो भी है सब तुम्हारा है। अब इसका मतलब तुम्हारा नहीं, पड़ोसी का खेत काटने मत जाना, नहीं पड़ोसी पता चला तुमको काटे देगा, कहेगा कि तुम कहोगे अरे गुरुजी हमारे कहे थे कि सब तुम्हारा है तो हम आए हैं तुम्हारा खेत काटने, तो भैया ये काम करने मत जाना, किसी का खेत नहीं। मतलब कहने का मतलब जो आपके वातावरण का जो सराउंडिंग में जो जीव हैं वो सब आप ही की तरह हैं, उनका भी इज्जत करना है, उनके भी प्रति क्या रखना है, आदर रखना है। ये नहीं कि धै मुर्गा पे मुर्गा, धै मुर्गा पे मुर्गा, रोजे मुर्गा खा के एकदम मुर्गा एकदम बाहर डालो, पता चला एको मुर्गा न बचे। हाँ, थोड़े मुर्गा खाओ, कुछ बचाए भी रखो, क्योंकि वातावरण में बैलेंस के लिए ये सब सारे जीव जंतु जरूरी हैं। जैसे गिद्ध धीरे धीरे खत्म हो गया, गौरैया खत्म हो गई, हाँ ये सारी चीजें, तो उन सब काम को आदर करना है, ठीक। उमेश प्रसाद, यूपी टेट का एग्जाम कब होगा सर? भैया यूपी टेट हम नहीं जानते भाई। चलिए, एड्स का कारण एचआईवी है, जिसका अर्थ है human immunovirus, human immunodeficiency virus, human immunovirus, human M deficiency virus. बताओ क्या होगा जल्दी से। एक दिसंबर एड्स दिवस याद है कि नहीं याद है? हाँ, तो एक दिसंबर को याद रखना, क्या है एक दिसंबर? एड्स दिवस। और एड्स ऐसा चीज है ये कि जो भी फिजिकल वाले हैं उनको एड्स जरूर पढ़ाता है। क्या रीजन है भगवान जाने, लेकिन एड्स से क्वेश्चन एकदम पूछता है हर एग्जाम में। आप कोई भी एग्जाम दिए होंगे, आप कोई भी एग्जाम दिए होंगे, आप खुद बताइएगा एड्स से क्वेश्चन आता है कि नहीं। और हर बार आता है, एक बार नहीं, हर बार आपका एड्स से क्वेश्चन आता है, इसी बार नहीं हर बार आता है। तो अगर एड्स की मैं बात करूं आप लोगों से तो एक दिसंबर, क्या एक दिसंबर क्या? एड्स दिवस। एड्स में एक्वायर्ड, एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है? एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। क्या? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम का कारण क्या होता है? एचआईवी। अब एचआईवी का क्या नाम होता है कि एचआईवी को हम क्या कहते हैं? तो एचआईवी को कहते हैं हम ह्यूमन डिफिशियंसी। अब देखो ये क्वेश्चन जो है आपके किसमें, आपके टीजीटी में भी पूछा गया है। किसमें पूछा गया है? टीजीटी में भी पूछा गया है। तो याद रखना ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, ये ये वाला क्वेश्चन, ये वाला ऑप्शन बहुत देता है और सबसे ज्यादा बच्चा कंफ्यूज यही होता है, ह्यूमन इम्यूनो वायरस कर देता है, क्योंकि यहाँ पे एच आई वी है, एच से समझ लेता है ह्यूमन, आई से समझ लेता है इम्यूनो, वी का मतलब वायरस समझ लेता है, लेकिन इसका फुल फॉर्म होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस होता है, समझ जाना। ये जो होता है एड्स जो होता है या किसी प्रकार का रोग नहीं है, बल्कि इसमें आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता खत्म होती है। आपके अंदर जो रोगों से लड़ने वाली एक बी आपका टी लिम्फोसाइट होती है, क्या होती है? लिम्फोसाइट होती है, जो डब्ल्यूबीसी का बात है। तो यह लिम्फोसाइट जो होती है यह क्या हो जाती है? यह डेड हो जाती है। यह इसको एचआईवी जो है मार डालता है। जब यह मार डालता है तो यह किसी भी चीज को पहचान नहीं पाता, बाहर से कोई वायरस वायरस आता है। अब पता चला घर का मलिके निपट गया, तो अब कोई आएगा अगर बता देगा हम तुम्हारे रिश्तेदार हैं, अब बेटवा सब बाहर रहता है, तो कह देगा हाँ भैया होंगे कोनो जमाने में रिश्तेदार होंगे, आइए पानी पीजिए चाय पीजिए। और घर में अगर पानी चाय पीने लगेगा तो उसके बाद में घर के ही आदमी को खाना शुरू कर देगा। अब बाहर से फिर ये हावी हो जाएगा आपके शरीर में, और कंडीशन ये होगी कि अगर आपके अंदर कोई भी रोग आएगा ना तो यह बाहरी है ही, दूसरा जितना भी आएगा सब मेहमानों को अपने अंदर बैठा लेगा और आपको क्या हो जाएगा, आपको उस रोग से निजात नहीं मिलेगी। अब इसके लिए आपका क्या होता है, आपका टेस्ट होता है। एक होता है एलिसा टेस्ट, क्या होता है? एलिसा टेस्ट होता है। दूसरा होता है वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट, क्या होता है? वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट और एलिसा टेस्ट होता है। एलिसा का फुल फॉर्म होता है एंजाइम लिंकेड इम्यूनोसेबल और एजे, ठीक। तो ये याद रखना, ये होता है आपका क्या, ये होता है एलिसा का फुल फॉर्म, एलिसा टेस्ट और वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट इसमें चलता है, ठीक। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, इनमें से कौन सा त्वचा चोट स्किन इंजरी नहीं है? एब्रेजन, एवेल्सन, इंसिजन और स्ट्रेन। बताओ जल्दी से।
तो अगर इनमें से कौन सा त्वचा का चोट या स्किन इंजरी नहीं है तो क्या बताओगे? अबेर्जन। तो देखो अबेर्जन क्या होता है? अबेर्जन होता है जैसे तुम जा रहे हो, अब तुम जाते हो तो बड़े रुआब में एकदम सीना टाइट करके जा रहे हो, पता लगा दीवार आ गया, दीवार से एकदम सट गए और कोई पकड़ के खींच दिया। जैसे आदमी कहता है ना, मारता कम है घसीलाएंगे ज्यादा, घसीटेंगे ज्यादा, तो घसीटने के बाद जो लगता है ना उसी को हम क्या कहते हैं? अबेर्जन कहते हैं। एवेल्सन क्या होता है? जब कोई चीज कट लग जाता है और मांस का लोथड़ा बाहर आ जाता है उसको अवेल्सन कहते हैं। एंसीजन क्या होता है? तो एंसीजन होता है चीरा लगता है ना, जाओगे पेट का ऑपरेशन कराने, जाओगे किसका आ, आ, क्या स्टोन आजकल बहुत हो रहा है, स्टोन का ऑपरेशन कराने, तो जो चीरा लगता है, मतलब जो किसी नुकीली धारदार चीजों से जब लगता है और चीरा लगता है, ब्लड निकल आता है, उसको हम कहते हैं इंसीजन। ये तीनों चीजें कहाँ होती है? आपके त्वचा में होती हैं। लेकिन अगर स्ट्रेन की बात करें तो स्ट्रेन किसमें होता है? स्ट्रेन टेंडन में होता है। कहाँ होता है? टेंडन में होता है। अब टेंडन क्या होता है मेरे भैया? टी से टेंडन, टी से क्या होगा? स्ट्रेन। स्ट्रेन में भी ट्रेन टी आएगा और टेंडन में भी टी आएगा। अब टेंडन होता क्या है? तो मैंने बताया था जो बोन और मसल को जोड़ता है उसको हम क्या कहते हैं? टेंडन कहते हैं। जैसे बीएम सर क्या है हमारे यहाँ? टीचर हैं। किसके? मैथ के टीचर है ना, तो बीएम सर टीचर हैं। उसके बाद में एक होता है बीबी लापरवाह है। बीबी क्या है मेरे भाई? लापरवाह है। मतलब बोन और बोन को जो मिलाता है उसको बोलते हैं लिगामेंट, और लिगामेंट की जो चोट होती है उसको हम बोलते हैं स्प्रेन। क्या बोलते हैं? स्प्रेन बोल देते हैं। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उनतीस नंबर, जब कोई हड्डी टूटकर या कुचले जाने पर कई टुकड़ों में हो जाती है तब ये कैसी हड्डी चोट फ्रैक्चर कहलाती है? Green stick, transverse, comminuted, impact. बताओ क्या होगा, बताओ जल्दी से। बाकी आपको स्पोर्ट मेडिसिन में बहुत कुछ बताया था मैंने, अक्सर इस क्वेश्चन को मैंने कई बार एकदम एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है ना। देखो अब ट्रांसवर्स क्या होता है? ट्रांसवर्स की बात करें तो जैसे ये मान लो तुम्हारा बोन है, क्या है ये तुम्हारा एक बोन है। अब इस बोन में क्या हो, इस प्रकार से क्या आ जाए, इस प्रकार से फ्रैक्चर हो जाए तो इसको बोलते हैं हम ट्रांसवर्स फ्रैक्चर। अब अगर इसी बोन में, इसी बोन में अगर आपका कैसे फ्रैक्चर हो जाए, इस प्रकार से फ्रैक्चर हो जाए, मतलब चरक जाए हड्डी, तो वो होगा लीनियर फ्रैक्चर। क्या होगा? Linear fracture. अगर ये बोन है आपकी, ठीक, ये बोन है और इसमें जो है अगर इस प्रकार से फ्रैक्चर हो जाए यहां से यहां तक, तो इसको हम बोलते हैं ऑब्लिक और नॉन डिस्प्लेस्ड। क्या? ऑब्लिक नॉन डिस्प्लेस्ड बोलते हैं इसको, ठीक। अगर देखो, अगर यहां से ये बोन है, ये बोन यहां आ गई, ये बोन यहां आ गई और पता चला ये बोन आपकी यहां आ गई, तो ये क्या होगा? ऑब्लिक डिस्प्लेस्ड फ्रैक्चर होता है, ठीक है ना। अब अगर मैं बात करूं कि इस प्रकार का फ्रैक्चर है, इस प्रकार का फ्रैक्चर है और पता चला यहां पे ये जितना भी है सब चूर के भूसा हो गया, तो उसको हम बोलते हैं कम्युनिकेटेड फ्रैक्चर। अब इसी के वजह से ये टूटे और इसके टूटने की वजह से इंटरनली ऑर्गन्स में, इंटरनली ऑर्गन्स में अगर चोट आ जाए तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम क्या कहेंगे आप बताओ। तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं इंपैक्ट फ्रैक्चर। तो इसमें क्या कह रहा है, हड्डी टूटे, टूट कर या कुचले जाने पर कई टुकड़े में हो जाती है, तब यह कैसी होगी, तो यह होगी कम्युनिकेटेड। क्या होगी? कम्युनिकेटेड बोन होती है, ठीक। अब देखो एक होता है ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर, ये होती है मान लो इस प्रकार से है, अब यहां पे एक साइड टूट गई, क्या हो गई, एक साइड से टूट गई और इधर अभी पकड़ी हुई है और हड्डी क्या हो गई, ये मुड़ गई, तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर बोलते हैं, जो बच्चों में ज्यादा होती है, ठीक, ठीक है ना। और ठीक, तो कई प्रकार के, जैसे इंपैक्ट फ्रैक्चर हुआ, और उसके बाद देखो इंपैक्ट में क्या होता है, एक हड्डी टूटती है और दूसरी हड्डी में घुस जाती है, दूसरे हड्डी को भी तोड़ देती है, हाँ। और एक होता है कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर। कॉम्प्लिकेटेड में क्या होता है, टूटती तो है लेकिन वह क्या करती है, वह कई सारे अंगों को भी डैमेज कर देती है साथ में साथ। मतलब इसके किसी के इंपैक्ट से टूटा, इंपैक्ट मतलब इसका प्रभाव किसी दूसरे पे पड़ा और दूसरा भी इसकी वजह से नुकसान में आ गया, उसको कहते हैं कम्युनिकेटेड। क्या हो गया, बहुत छोटे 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 टुकड़ों में टूट गया, उसको हम क्या बोल देंगे, उसको बोल देंगे कम्युनिकेटेड फ्रैक्चर बोलते हैं, ठीक है ना, ठीक। तो कई सारी चीजें होती हैं, तो ये आप याद रखना। इसके अलावा भी होता है स्पाइरल फ्रैक्चर। अब स्पाइरल फ्रैक्चर क्या होता है, स्पाइरल फ्रैक्चर होगा जब क्या होगा, जैसे स्पाइरल नहीं होता, इस प्रकार से टूटे, ये मान लो ये आपकी बोन है, ये आपकी बोन है, और इधर से जैसे स्पाइरल नहीं होता, इधर से टूटे और इधर निकल जाए, मतलब कि ये जैसे कि राउंड नहीं होता स्पाइरल, उस प्रकार से अगर टूटता है तो उसको हम क्या करते हैं, उसको स्पाइरल करते हैं, ठीक।
ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 30। एड्स का पहला मरीज वर्ष में विश्व में तथा वर्ष भारत में सू, सूचना में आया, किस सन में आया? एड्स का पहला मरीज किस वर्ष में विश्व में तथा किस वर्ष में भारत में आया? जल्दी से बताओ। चलो बताओ जल्दी से। एड्स का पहला मरीज वर्ष में विश्व में तथा वर्ष भारत में सूचना में आया, बताओ भाई। और आज का आखिरी क्वेश्चन है यह। तो याद रखना, एड्स का पहला मरीज 1981 में, किस सन में, यहां मन लिख दो, 1981 में विश्व में मिला तथा भारत में अगर बात करें कि भारत में किस सन में आया तो 1986 में, किस सन में, 1986 में। अब देख लो कहां है, 1981 और 1986, आंसर नंबर 2 हो जाएगा। ठीक, तो यह रहा आज का क्वेश्चन। कल फिर आप लोगों से मुलाकात करेंगे इसी प्रकार से नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए लेंगे विदा। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और तैयारी करते रहिए। तो चलिए कल फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप लोगों से लेंगे हम विदा। शुभ रात्रि, थैंक यू, धन्यवाद। अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो क्लास को आप लोग शेयर जरूर कर दें। जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसकी पीडीएफ के लिए आप जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। इसके साथ ही साथ ये हमारा आपका व्हाट्सअप चैनल है, इस व्हाट्सअप चैनल को आप फॉलो कर लें इस क्यूआर कोड के थ्रू। यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, ये जो नोट डेली क्लास की नोट्स आपका, इसके अलावा vacancy update, important questions for exam, syllabus discussion, इसके अलावा जो भी चीजें हैं अब यहीं पे व्हाट्सएप पे ही जाएगा। क्योंकि रीजन ये है कि अब धीरे धीरे क्या बंद हो रहा है आपका, क्या बंद हो रहा है, टेलीग्राम बंद होने की कगार पे है, कुछ जगहों पे उस पर बैन लगा दिया। इसके साथ ही साथ जो लोग टीजीटी से हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, केवीएस, एनवीएस, बीपीएससी, टीआरई 4.0 या किसी भी फिजिकल एजुकेशन की तैयारी कर रहे हैं और वो मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो वो 9628959237 पे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा 8318489291 पे संपर्क कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ जो लोग फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ना चाहते हैं उनके लिए एकलव्य बैच है, आप एकलव्य बैच को ज्वाइन कर सकते हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में, एक चवन्नी नहीं आपको देना है, ठीक है ना। चलिए तो आज की क्लास को यहीं तक रखते हैं। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और तैयारी करते रहिए। शुभ रात्रि।